नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार IQ Rankers में। और IQ Rankers एक ऐसा परिवार जहां पर आपको विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने का मौका मिलता है। और यहां पर हम इसी कड़ी में बात कर रहे थे अग्निवीर बैच की, और अग्निवीर में हम आपको मैथ्स पढ़ा रहे हैं। दो से तीन जो क्लासेस होती हैं वो मैथ्स की रहती है, और तीन से चार के मध्य में जो आपकी क्लास रहती है वो आपकी रहती है आ, दूसरा जो जीएस और आपका साइंस से संबंधित जो भी पोर्शन है उसकी। तो मैथ प्लस रीजनिंग के 20 क्वेश्चंस को मैं कवर करा रहा हूँ, 30 जो नंबर हैं उसको प्रवीण सर के द्वारा कवर कराया जा रहा है। अभी थोड़ी सी लाइट की समस्या हो रही है, जैसे कल आपकी क्लास नहीं हो पाई, इसका कारण क्या था जी, लाइट की समस्या थी। और आज भी यही कारण हुआ कि हम लेट यहाँ पे मतलब स्टार्ट कर पाए, और इसीलिए आपको हम ये रिकॉर्डेड वीडियो प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि आप ये रिकॉर्डेड वीडियो के द्वारा अपने जो तैयारी है उसको चालू रख पाएँ और लगातार तैयारी में लगे रहें। ठीक है, तो एच सी एफ क्या होता है और एल सी एम क्या होता है, आइए इस पर एक बार चर्चा कर लेते हैं। एच सी एफ क्या होता है जी, सबसे पहले अगर मैंने बात की ना एच सी एफ की, एच सी एफ को क्या बोलते हैं भाई, तो H C F, H C F अगर इसकी फुल फॉर्म मैं कहूँ, एच सी एफ क्या होता है जी, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है। क्या हो जाएगा जी, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। ठीक है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। हिंदी में इसे क्या बोलते हैं भाई, हिंदी में शॉर्ट में तो मासा कहते हैं, मासा, या फिर महत्तम समापवर्तक। ठीक है, महत्तम क्या बोलेंगे भैया, महत्तम समापवर्तक, महत्तम समापवर्तक। क्लियर है इतना, मासा या महत्तम समापवर्तक। अब समापवर्तक की अगर मैं बात करूं, इनके अगर हम छोटी-छोटी चीज़ों को पहले समझने की कोशिश करते हैं, जैसे हमने कहा ये फैक्टर, सबसे पहले हमको पता होना चाहिए कि भैया फैक्टर क्या होता है। ऐसे ही हम यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा अपवर्तक लिखा हुआ। ठीक है, तो हम अगर बात करें सबसे पहला जो चीज़ है अपवर्तक, अपवर्तक क्या होता है, ठीक है, ठीक, अपवर्तक या फिर इसी को हम क्या बोलते हैं भैया, गुणनखंड बोलते हैं, गुणन खंड बोलते हैं।
या फिर इसी को हम क्या कह देंगे जी, अंग्रेजी में इसी को हम फैक्टर बोल देंगे। ठीक है, क्लियर है इतना? क्या क्या जी, हम इसको अपवर्तक बोलते हैं या गुणनखंड बोलते हैं या फैक्टर बोलते हैं। क्या होता है भाई अपवर्तक या गुणनखंड या फैक्टर? ठीक है, जैसे हमने कोई संख्या ले ली, मान लीजिए हमारे पास एक संख्या है और संख्या हमने कह दी भाई अट्ठारह। हमने क्या कहा अट्ठारह, बोले अट्ठारह के क्या करो आप, अट्ठारह के या तो अपवर्तक, वो उन्होंने कहा, सवाल ये पूछा गया अट्ठारह के अपवर्तक बताइए, सभी अपवर्तक कौन से हैं, ठीक है, या अट्ठारह के गुणनखंड कौन से हैं या अट्ठारह के फैक्टर कौन से हैं, ये बताना है। तो आप कहोगे कि भाई अट्ठारह किस किस के पहाड़े में आता है, वो सब क्या हो जाएंगे, अट्ठारह के फैक्टर या गुणनखंड या अपवर्तक हो जाएंगे। जैसे आपने कहा भाई एक के पहाड़े में तो आएगा ही आएगा, तो एक एक से जब अट्ठारह को मैं भाग करूंगा, एक एकम एक, एक अट्ठे आठ, ठीक है, हो गया एक और अट्ठारह। फिर बोले दो से दो नेम कितना हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। फिर तीन के पहाड़े में आता है तीन छक अठारह, चार के पहाड़े में आएगा चार चौक सोलह होता है, चार पंजे बीस, नहीं आएगा। पाँच के पहाड़े में पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौक बीस। फिर हमने कहा छः के पहाड़े में छः दूनी बारह, छः तिया अट्ठारह। तो हम देखो छः को पहले ही लिख चुके हैं, तो छः तिया फिर सीधे नौ के पहाड़े में आएगा और फिर अट्ठारह के पहाड़े में आएगा। मतलब ये चीज़ रिपीट होने लग जाएगी। अगर आप इस तरीके से ये चीज़ बना लेते हैं तो आपको फैक्टर लिखने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो अब मैं कहूँगा भाई अट्ठारह के अपवर्तक बताइए, तो आप कहोगे सर अट्ठारह के अपवर्तक, सभी अपवर्तक या गुणनखंड क्या हो जाएंगे, तो आप कहोगे अट्ठारह के अपवर्तक या गुणनखंड की मैं बात करूं या फैक्टर की बात करूं, वो क्या क्या हो जाएंगे, तो आप कहोगे सर वो आपके हो जाएंगे, वो एक तो एक हो जाएगा, फिर दो हो जाएगा, फिर तीन हो जाएगा, फिर छः हो जाएगा, फिर नौ हो जाएगा और फिर कितना हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। तो ये क्या होते हैं भैया, अपवर्तक हो जाएंगे या गुणनखंड हो जाएंगे। ठीक है, इतनी बात आई समझ में, अपवर्तक या गुणनखंड समझ आया। अच्छा, एक दो तीन छः नौ अठारह, क्या अपवर्तकों की संख्या आपको ऐसी नहीं लग रही, निश्चित होती है? ठीक है, अपवर्तक की संख्या आपकी निश्चित होती है। पहली कंडीशन आपको याद रखनी है। गुणनखंड लिखा है यहाँ पे, देखो अगर हम यहाँ से देखें गुणनखंड लिखा है, खंड का मतलब क्या होते हैं सर, टुकड़े होते हैं। खंड का मतलब क्या होते हैं, टुकड़े होते हैं। और हम किसी भी चीज़ के अगर टुकड़े करेंगे तो वो उस संख्या से छोटे होंगे। ठीक है, वो उस संख्या से क्या हो जाएंगे, अट्ठारह के हमने टुकड़े करे तो हम कह रहे हैं कि भाई अट्ठारह के टुकड़े कितना क्या हो जाएंगे, अट्ठारह से छोटे होंगे। ठीक, पहला या तो अट्ठारह के बराबर होंगे या अट्ठारह से छोटे हो जाएंगे। ये वाली बात आई समझ में। अट्ठारह के फैक्टर हमने किए या गुणनखंड किए या हमने कहा टुकड़े किए तो वो क्या हो जाएंगे आपके, अट्ठारह के बराबर होंगे, अट्ठारह से छोटे होंगे। क्लियर है इतना? अट्ठारह किस किस के पहाड़े में आता है, वो ये वाली बात रही। कैसे याद रखेंगे भैया, गुणनखंड और गुणज में बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, छोटे छोटे बच्चे जो होते हैं, तो भाई ये देख लो अट्ठारह के अपवर्तक या गुणनखंड ऐसे लिखे जाएंगे। ठीक है, क्लियर है इतना? गुणनखंड वाली बात समझ आ गई।
अब दूसरी चीज इन्होंने क्या कहा, भाई कॉमन वाली चीज भी बता दो यहाँ से, इससे पहले कॉमन है, अब बोले कॉमन फैक्टर क्या होता है। हमने कहा यहाँ पे कॉमन फैक्टर को क्या बोलेंगे भैया, समापवर्तक बोलेंगे, ठीक है। कॉमन फैक्टर या फिर मैं कहूँ समापवर्तक की बात कर रहे हैं, ठीक है। हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, अब हम बात करने वाले हैं जी समापवर्तक के बारे में। समापवर्तक या फिर इसी को हम क्या कहेंगे, कॉमन फैक्टर, कॉमन फैक्टर, ठीक। अच्छा, मैं कहूँ कोई चीज़ कॉमन है तो कॉमन कम से कम कितने लोगों में होगा, कॉमन कोई चीज़ दो लोगों में होगा, कम से कम दो लोगों में। तो कॉमन फैक्टर का मतलब क्या हुआ, हमसे सवाल किया गया कि भी पहले बारह व अट्ठारह के, बारह व अट्ठारह के समापवर्तक बताइए। क्या बताना है हमको, समापवर्तक या कॉमन फैक्टर बताना है, समापवर्तक या समापवर्तक को और क्या बोल सकते हैं जी हम, समापवर्तक को हम और भी बोल सकते हैं क्या, उभयनिष्ठ गुणनखंड। उभयनिष्ठ, कॉमन को हिंदी में बोला जाता है भैया उभयनिष्ठ, और फैक्टर को क्या बोलते हैं, गुणनखंड। उभयनिष्ठ गुणनखंड बोलो या कॉमन फैक्टर बोलो या समापवर्तक बोलो। तो 12 व 18 के उभयनिष्ठ गुणनखंड या समापवर्तक, उभय यहाँ पे भी लिख देता हूँ मैं, उभयनिष्ठ गुणनखंड की बात कर रहे हैं। समापवर्तक का मतलब क्या हो गया भैया, उभयनिष्ठ गुणनखंड की बात कर रहे हैं, उभयनिष्ठ गुणनखंड, ठीक है। तो 12 व 18 के पहले तो हमें फैक्टर लिख लेने चाहिए, ठीक। हम बिल्कुल डिटेल में चल रहे हैं, धीरे धीरे इन चीज़ों को समझ रहे हैं। तो हमने कहा भैया 12 व 18 के फैक्टर आपको लिखने हैं, तो पहले तो 12 के केवल फैक्टर लिख लो, 12 के गुणनखंड लिख लो या फैक्टर लिख लो। तो आप कहोगे 12 के गुणनखंड, लो भैया 12 के गुणनखंड ये बता रहे हैं। आप जाओ यहाँ पे 12 लिखो, किस किस के पहाड़े में आता है, आप कहोगे 1 और 12, 12 एकम 12 हो जाएगा, फिर 2 छंग 12 हो जाएगा, फिर 3 चौक 12 हो जाएगा, 3 के बाद क्या हो जाएगा 4, 4 तिया 12, फिर 6 दूनी 12, फिर 12 एकम 12। इस तरीके से वो रिपीट होने शुरू हो जाएंगे। तो 12 के गुणनखंड कितने हो जाएंगे, 1 2 3 4 6 और 12।
क्लियर है इतना? आप कहोगे भैया 12 के गुणनखंड क्या हो जाएंगे, तो ये हो जाएंगे 12 के गुणनखंड। हमने कहा सर 18 के गुणनखंड भी बता दीजिए। आपने कहा सर 18 के गुणनखंड भी तो बता दो, तो बोले 18 के गुणनखंड अभी हमने पिछली स्लाइड में किए थे 18 के गुणनखंड। तो बोले सर एक के पहाड़े में आता है, आता है या नहीं आता? हाँ जी आता है। दो के पहाड़े में आता है, तीन छः अठारह होता है, चार के में नहीं आएगा, पाँच के में नहीं आ जाएगा, छः के में आएगा, छः तिया अठारह, नौ दूनी अठारह और अट्ठारह एकम अट्ठारह। तो आपके सारे के सारे जो फैक्टर हो जाएंगे, अट्ठारह के जो गुणनखंड हो जाएंगे वो ये हो जाएंगे। अब जो चीज़ हमें क्या करना था, हमें अगली जो लाइन लिखनी थी, हमारी अगली लाइन क्या होनी चाहिए थी, बारह व अठारह के उभयनिष्ठ गुणनखंड या समापवर्तक। बारह व अट्ठारह के समापवर्तक बताना था या कॉमन फैक्टर बताना था या उभयनिष्ठ गुणनखंड बताना था, यही तो पूछा गया था सवाल में। तो बारह व अट्ठारह के समापवर्तक या फिर मैं कहूँ उभयनिष्ठ गुणनखंड की चर्चा हमें करनी थी यहाँ पे, ठीक है, उभयनिष्ठ गुणनखंड, ठीक है। तो बारह व अट्ठारह के उभयनिष्ठ गुणनखंड कौन कौन से हो जाएंगे, एक बार हम इनकी चर्चा कर लें। भाई इनमें कॉमन कौन है, तो आप कहोगे सर इनमें एक तो कॉमन हमें ये दोनों नज़र आ रहे हैं, एक आप देखो सर एक कॉमन है या नहीं, तो हमने कहा एक कॉमन है तो इधर लिख दो, क्या दिक्कत है, एक कॉमन है तो इधर लिख दो। फिर बोले सर देखो दो भी तो कॉमन है, तो हमने कहा अच्छा दो भी कॉमन है तो एक काम करो दो भी इधर लिख दो, ठीक है, दो भी यहाँ लिख दो। बोले सर आपका देखो तीन भी यहाँ पे लिख दो, तीन कॉमन है, तो हमने कहा भाई तीन भी यहाँ लिख दो, ठीक है। फिर बोले चार, चार तो इसमें है लेकिन इसमें नहीं है, छः दोनों में है, तो जो दोनों में होता है उसी को तो हम कॉमन बोलते हैं, उभयनिष्ठ बोलते हैं, तो आप कहोगे सर छः भी है। बोले सर नौ, नौ नहीं है, बारह नहीं है, अट्ठारह नहीं है, तो बारह व अठारह के समापवर्तक या उभयनिष्ठ गुणनखंड कितने हो जाएंगे, एक, दो, तीन और छः हो जाएंगे। कुल मिलाकर ये चार जो हैं वो कॉमन हो जाएंगे, कॉमन फैक्टर कहलाएंगे, ठीक है। अब हमसे क्या पूछा जाता है, सवाल क्या हो जाएगा भाई, एच सी एफ भी बता दो। जब आपने इतना सारा कुछ कर लिया, आपने इतना सारा कुछ कर लिया तो एच सी एफ भी बता दो। और एच सी एफ का हमने क्या कहा था, हमने अभी पीछे ही आपको फुल फॉर्म बताई थी, क्या बताई थी, हाईएस्ट। आपको क्या कर, एच का मतलब हाईएस्ट, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, जो कॉमन फैक्टर है वो हाईएस्ट वाला वही आपका एच सी एफ होता है, या महत्तम समापवर्तक आपको यहाँ पे बताना है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे कहा कि भाई इसमें एच सी एफ किस किस का, बोले सर बारह का और अट्ठारह का बताना है एच सी एफ। हमने कहा इसमें मैक्सिमम कौन सा है, तो आप कहोगे सर मैक्सिमम महत्तम बताना ना, हाईएस्ट, तो बोले जो कॉमन है उनमें महत्तम तो छः है, तो हमने कहा हाँ बारह और अठारह का जो मैक्सिमम एच सी एफ जो आएगा वो कितना आ जाएगा, वो छः आ जाएगा, ठीक है। इतनी बात आई समझ में, क्लियर है इतना। बारह व अठारह का हमने एच सी एफ निकाल दिया, मासा निकाल दिया, तो ये आपका होता है मासा, ठीक है।
मासा में एक और चीज़ हमें समझनी चाहिए, जो चीज़ हमें ध्यान देनी चाहिए सर, जो 12 और 18 का मासा है ना, अच्छा मैं कहूँ इसके फैक्टर आप कहोगे तो फैक्टर आपके क्या क्या हो गए? आपने कहा सर 1 2 3 4 6 12, वो सब के सब 12 से छोटे हैं या नहीं बताइए? 1 2 3 4 6 12 या 12 के बराबर या 12 से छोटे होंगे, ये वाली बात पक्की है। हमने कहा 18 के गुणनखंड देखिए, 18 के जितने भी गुणनखंड हैं वो या तो 18 के बराबर होगा कोई गुणनखंड उसका, या 18 से छोटा होगा, क्योंकि गुणनखंड का मतलब हमने कहा था टुकड़े, और किसी भी चीज़ के टुकड़े या तो उसके बराबर होंगे या उससे छोटे होंगे, ठीक है। तो 12 और 18 के जो गुणनखंड या जो टुकड़े होंगे वो उससे छोटे होंगे। तो क्या ऐसा नहीं लगता जो मासा उसमें से फिर हमें क्या निकालना था, कॉमन, उनमें से हमें क्या ढूंढने थे, कॉमन, कॉमन भी निकाल लिए। तो कॉमन या तो वही सबसे छोटी वाली संख्या 12 है, इसमें 12 है, तो यहाँ पे भाई 12 और 18 है, तो कम से कम 12, यहाँ पे तो हम 12 ही जा सकते हैं मैक्सिमम, कहाँ तक, गुणनखंड 12 से तो बड़े हो ही नहीं सकते 12 के, क्लियर है इतना। और 12 से बड़े नहीं हो सकते तो जो आपका एचसीएफ या फिर जो आपके उभयनिष्ठ गुणनखंड आएंगे, उभयनिष्ठ गुणनखंड आपके या तो 12 तक के आएंगे या 12 से छोटे आएंगे, ठीक है। तो छोटी वाली संख्या इनमें कौन सी है, 12, तो 12 से छोटे आपके आएंगे। एचसीएफ आपका इन दोनों में किससे छोटा होगा, या तो इसके बराबर होगा 12 के बराबर, या 12 से छोटा होगा। इतनी बात आई समझ में। एचसीएफ आपका क्या हो जाएगा, या तो 12 होगा या 12 से छोटा होगा, और 12 से छोटा होगा तो 12 से छोटा होगा तो भाई क्या हो जाएगा आपका, दूसरा, दूसरी चीज आपका एचसीएफ आपको इतना याद रखना है, जो एचसीएफ होता है या तो 12 हो सकता था या 12 से छोटा होगा। तो हमको ये दूसरी बात हमें समझ आ गई कि जो एचसीएफ होता है या तो वो 12 से 12 होगा या 12 से छोटा होगा, ठीक है। अब हम इसके कुछ तरीकों की बात कर लेते हैं कि भाई आपको अगर एचसीएफ निकालना पड़े तो आप कैसे निकालेंगे, ठीक है। एचसीएफ निकालने की हमको ज़रूरत पड़ती है, हमसे सवाल पूछे जाते हैं कि भैया 15, 12, 18 और 20 का या 12, 18, 24 का पहला सवाल है कि भाई 12 का, 18 का और 24 का मासा निकालिए, ठीक है। 12, 18, 24 का मासा बताइए कितना हो जाएगा, ठीक है। तो बोले 12, 18, 24 का, सर 12 के फैक्टर लिख लीजिए। देखो कई सारे हम तरीकों से इन चीज़ों को कर सकते हैं। पहला क्या करोगे भी, 12 के फैक्टर कर लीजिए, 12 के, 18 के और 24 के आपको क्या कर लेना है, फैक्टर कर लेने हैं, ठीक है। 12 के फैक्टर कर लेने हैं, 18 के फैक्टर कर लेने हैं और 24 के। और कैसे फैक्टर करने हैं, प्राइम फैक्टर या अभाज्य गुणनखंड हम करने वाले हैं। अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये दो छंग बारह, दो तिया छः और तीन एकम तीन। अच्छा ये देखो आप सबको पता होगा दो एक अभाज्य संख्या है, ये भी अभाज्य है और ये भी अभाज्य है, तो ये प्राइम फैक्टर कहलाते हैं या अभाज्य गुणनखंड कहलाते हैं। और ये जो विधि हम कर रहे हैं वो अभाज्य गुणनखंड विधि हो जाएगी, ठीक है। दो से हम अट्ठारह को भाग करेंगे, दो नेम अठारह हो जाएगा, तीन तिया नौ हो जाएगा और तीन एकम तीन हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं चौबीस के अभाज्य गुणनखंड करूँ तो दो एकम दो, दो दूनी चार, दो से मैं इसको भाग करूँ, दो छंग बारह, दो तिया छः हो जाएगा और तीन एकम तीन हो जाएगा। क्लियर है इतना? इतनी बात आई समझ में? तो हमने बारह बारह के फैक्टर किए, तो बारह को हम क्या लिख सकते हैं, तो आप कहोगे सर दो गुणा दो गुणा तीन आप लिख सकते हो। हमने कहा अट्ठारह, अट्ठारह को सर आप क्या लिख सकते हो, तो दो गुणा तीन गुणा तीन लिख सकते हो। बोले चौबीस, चौबीस को आप क्या लिख सकते हो, आप कहोगे सर चौबीस दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन, दो दूनी चार दूनी आठ, तीन चौबीस। क्लियर है इतना? तो हमने क्या किया, सबसे पहले इनके अभाज्य गुणनखंड किए। बारह अठारह चौबीस का आपको मासा निकालने को कहा गया था, हमने इनके गुणनखंड कर लिए। गुणनखंड करने के बाद हमको क्या ढूंढना था, इनमें से कॉमन ढूंढना था। तो भाई जो कॉमन होगा वो लिख दो, ठीक। तो गुणनखंड करोगे तो गुणनखंड आपका यहाँ पे दो हो जाएगा, दो यहाँ भी, दो यहाँ भी, तीनों में आपको दो कॉमन ले लेना है, दो आपका आ जाएगा। फिर बोले यहाँ पे दो है लेकिन यहाँ पे दो नहीं है एक भी, यहाँ पे दो है, तो ये तीनों में कॉमन नहीं है, आपको तीनों में कॉमन लेना है। दूसरा चीज़ यहाँ पे तीन है, यहाँ पे तीन है और यहाँ पे तीन है, तो आप कहोगे सर दो, दो के बाद कितना हो जाएगा, दो की गुणा करा दो आप तीन से, ठीक है, तीन मिल गया। अब यहाँ पे एक तीन बचा, ठीक है, और वहाँ कुछ नहीं बचा और यहाँ पे भी आपका कुछ नहीं बचा, तो आपका जो एल मतलब एच सी एफ आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, दो तिया आपका कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, ठीक है। बारह अठारह और चौबीस का अगर आपसे मासा पूछा जाए तो कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा, ठीक है। और इसको हमने कौन सी विधि बोला, अभाज्य गुणनखंड विधि बोला। क्यों? क्योंकि हमने क्या किए थे इसके अभाज्य गुणनखंड। इससे पहले भी हमारा जो आंसर बारह व अट्ठारह का समापवर्तक हमने निकाला था, मतलब छः आया था। क्लियर है इतना? तो आप इस तरीके से भी निकाल सकते थे, ठीक, लेकिन ये थोड़ा सा हमारा आ, अलग तरीका है और ये वाली चीज़ हमारी यहाँ पे ये अभाज्य गुणनखंड विधि हो जाएगी। अच्छा, एक और विधि हम पढ़ते हैं, एक और विधि क्या हो जाती है जी, मासा निकालने की ही। बारह अठारह और चौबीस का फिर से मासा निकालो, लेकिन विधि कौन सी अब की हम चर्चा करने वाले हैं, भाग विधि, ठीक है। अब हम कौन सी विधि पढ़ने वाले हैं भाई, भाग विधि की चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। हम चर्चा करने वाले हैं भाग विधि की। तो सबसे पहले भाग विधि में क्या करना होता है, बारह अठारह चौबीस है, इनके बीच के गैप, जिनका बीच में गैप कम होता है पहले उन दोनों को एक दूसरे से भाग कर लेते हैं, मतलब एक दूसरे से नहीं, मतलब छोटी संख्या से बड़ी संख्या को हम भाग कर लेते हैं। बारह एकम कितना हो जाएगा सर, बारह हो जाएगा, कितना बचेगा, छः बच जाएगा, और उस छः से हम किसको भाग कर देंगे, बारह को भाग कर देंगे, छः दूनी कितना हो जाएगा सर, बारह हो जाएगा, और ये कैंसिल आउट आपका हो जाएगा, ठीक है। तो आपका जो मासा आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, एच सी एफ। अगर सवाल केवल बारह और अट्ठारह की बात होती, केवल बारह और अट्ठारह की हम चर्चा कर रहे होते सवाल में कि बारह और अट्ठारह का मासा बताइए, तो हमारा आंसर कितना होता, छः होता, ठीक है। अब एच सी एफ अभी बारह और अट्ठारह का ये छः हो गया, लेकिन हमारे सवाल में चौबीस भी दे रखा है, तो हम क्या करेंगे, इस छः से चौबीस को भाग करके भी देखेंगे। अगर ये छः से चौबीस कट जाएगा तो हम कहेंगे छः चौक चौबीस कट गया, तो इसका मतलब जो मासा है वो कितना हो जाएगा, बारह अट्ठारह चौबीस का छः ही आ जाएगा, ठीक है। तो एच सी एफ अब हम पूरे होशो हवास में इसको लिख रहे हैं कि भाई जो इसका एच सी एफ आएगा बारह, अठारह और चौबीस का, वो कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा। बहुत सारे बच्चों को ये चीज़ें पता भी होंगी, ठीक है। तो <clears throat> अभाज्य गुणनखंड विधि से हमने बोला, अभाज्य गुणनखंड विधि, ठीक है। एक और तरीके से हम क्या कर सकते हैं, हम इस सवाल को छोटा कर सकते हैं, ठीक है। एक तरीका और हम ले सकते हैं, हम क्या कहेंगे, हमने कहा आपने हमसे पूछा बारह, अठारह और चौबीस का मासा, बारह, अठारह और चौबीस का मासा। आप क्या करो, बारह, अठारह और चौबीस में क्या कॉमन आ रहा है, कॉमन विधि बोलते हैं इसे, कॉमन फैक्टर विधि बोलेंगे। तो देखो बारह, अठारह और चौबीस में हमको ये साफ-साफ नजर आ रहा है सर ये छः के पहाड़े में आता है। अगर वैसे भी नहीं आ रहा समझ में तो आपको दो, दो के, दो का विभाज्यता का नियम तो पता ही होगा सर, दो के पहाड़े में तो आ ही रहा है, दो छंग बारह, लेकिन तीनों आने चाहिए, ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। फिर क्या कहोगे सर ये अब देखो ये भाई ये दो में ही नहीं आ रहा, तो हम कहेंगे दो से अब नहीं काटना है, अब दो से नहीं काटना है, कितने से काटना है, अब हम इसे तीन से काटेंगे, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, तीन चौक बारह। अब देखो दो तीन चार बचे, जो कि क्या है, जो इनमें कुछ भी कॉमन नहीं बचा, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, बस यही दोनों आपके क्या हो जाएंगे आंसर। आप डायरेक्ट यहाँ से निकाल सकते हो सर, दो गुणा तीन आपका आंसर क्या हो जाएगा छः, ठीक है। ये चीज़ याद रखना कि भाई हमको क्या करना है, कॉमन ढूंढना है केवल और केवल। तो बारह अठारह चौबीस में क्या कॉमन था भैया, छः, छः से ये कट रहा था, आप सीधे सीधे छः दूनी बारह, छः तीन अठारह, छः चौक चौबीस कर देते तो आपका आंसर निकल के आ जाता, ठीक है। जैसे बारह अठारह चौबीस मैंने यहाँ पे लिखा और मुझे साफ-साफ नज़र आ रहा है कि भाई ये छः के पहाड़े में आते हैं, तो छः दूनी बारह लिखूंगा, छः तीन अठारह, छः चौक चौबीस लिखूंगा, दो तीन चार में कुछ कॉमन है नहीं, तो हमारा मासा जो हो जाएगा वो छः हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद है ये आपको मासा निकालना अब आ गया होगा। मासा के हमने जितने भी तरीके सीखने थे वो सारी की सारी चीज़ें हमने कर ली हैं। अब हम समझते हैं ऐसे ही बहुत प्यार से कि भैया lcm क्या होता है, ठीक है। अब हम चर्चा किसकी करने वाले हैं सर, lcm की चर्चा करने वाले हैं। lcm क्या होता है जी, lcm क्या होता है, अगर हम इसकी फुल फॉर्म की चर्चा करें, फुल फॉर्म क्या होती है, तो आप कहोगे सर लीस्ट कॉमन मल्टीपल, ठीक है। लीस्ट, लीस्ट का मतलब होता है सबसे छोटा, कॉमन का मतलब होता है उभयनिष्ठ, और मल्टीपल का मतलब क्या हो जाएगा, गुणज, ठीक है। लीस्ट कॉमन मल्टीपल, ठीक है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल की हम चर्चा करने वाले हैं। फिर बोले सर lcm को हिंदी में क्या कहेंगे, हमने कहा भाई शॉर्ट में तो आप लासा पा बोल सकते हो या लासा बोल सकते हो, ठीक है। शॉर्ट में आपने लासा बोल दिया। इसकी फुल फॉर्म क्या हो जाएगी सर, तो हम कहेंगे सर इसको फुल फॉर्म अगर आप लिखोगे ना तो इसे बोलेंगे लघुत्तम समापवर्त, ठीक है, लघुत्तम समापवर्त। देखो एक चीज याद रखना है, यहाँ पे वर्त है और वहां पे क्या है, वर्तक है। यहाँ पे क्या है ये चीज हमने कहा था, यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये आपका वर्तक हो जाएगा, समापवर्तक है, ठीक है। और वहां पे क्या है, यहाँ पे महत्तम समापवर्तक है, और लासा में क्या होता है, लघुत्तम समापवर्त, ठीक है, लघुत्तम समापवर्त। इन दोनों में अंतर है। अपवर्तक आपके होते हैं गुणनखंड और अपवर्त क्या होते हैं आपके, गुणज होते हैं। यहाँ पे लघुत्तम समापवर्त हो जाएंगे। अच्छा, मैं अगर इस केवल और केवल अपवर्त की चर्चा करूं, अपवर्त क्या होते हैं, ठीक है, अगर मैं केवल और केवल अपवर्त की चर्चा करूं, अपवर्त क्या होते हैं, तो आप कहोगे सर अपवर्त को और क्या बोलते हैं सर, गुणज भी कह सकते हैं भाई। अपवर्त को क्या बोल सकते हैं, गुणज बोल सकते हैं। और क्या बोल सकते हैं सर, मल्टीपल भी बोलते हैं सर। और क्या बोलते हैं सर, मल्टीपल भी बोलते हैं अंग्रेजी में इनको, ठीक है। तो भाई आपसे पूछा जाए, जो अभी हमने सवाल किया था, आपसे कहा जाए सर बारह के गुणज बताइए, बारह के गुणज बताइए, गुणज, ठीक है, बारह के गुणज या मल्टीपल बताइए, तो आप कहोगे सर बारह की आप किसी भी संख्या से गुणा कर दो। बोले सर एक से कर दूं तो, बोले हाँ बारह भी बारह का गुणज होता है। हमने कहा बारह की अगर दो से कर दूं तो सर बारह का बारह दूनी कितना हो जाएगा, चौबीस, हाँ होता है गुणज, बारह तिया, बोले सर छत्तीस हो जाएगा। ये क्या हो जाएंगे आपके सारे के सारे गुणज हो जाएंगे, ठीक है, बारह चौक अड़तालीस हो जाएंगे। क्लियर है इतना? तो ये सारे के सारे आपके क्या हैं, बारह के गुणज हैं। जो आपने टेबल बचपन में ऐसे ही लिखते थे, बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस, बारह तीन छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, वही आप क्या करते थे, जब आप जो टेबल लिखते थे उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, अपवर्त बोलते हैं या गुणज बोलते हैं। तो आप कहोगे सर बारह के फैक्टर अगर मुझे ये बारह के ही गुणज लिखने पड़े तो कितने हो जाएंगे भाई, बारह के गुणज आपसे पूछे जाएं, मैं यहाँ लिख देता हूँ थोड़ा सा। मैंने कहा भाई बारह के गुणज बताइए सर, बारह के गुणज या अपवर्त या फिर मल्टीपल। अब ये वाली बात आपको क्लियर हो गई होगी। तो बारह के गुणज आपसे कहा गया तो आप कहोगे सर बारह, बारह दूनी हो जाएगा चौबीस, बारह तिया हो जाएगा आपका छत्तीस, बारह चौक आपका हो जाएगा अड़तालीस, बारह पंजे साठ, बारह छंग बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी, बारह अट्ठे छियानवे, ठीक है, बारह नेमा एक सौ आठ, बारह धाम एक सौ बीस। क्या सर इतना ही होता है? नहीं, बारह की अब ग्यारह से गुणा करा दो, ये बारह धाम एक सौ बीस दस है, तो एक सौ बीस में बारह जोड़ दोगे एक सौ बत्तीस हो जाएगा, और फिर बारह बारह एक सौ चवालीस हो जाएगा, और ऐसे ही हम कहाँ तक, अनंत तक जा सकते हैं। अगर मैंने बारह की सौ से गुणा करा दी तो कितना आ जाएगा भैया, बारह सौ आ जाएगा। क्या ये बारह सौ बारह का गुणज है? आप कहोगे सर ये बारह सौ भी है। मैंने बारह सौ की कितने से गुणा करा दी, पाँच सौ से गुणा करा दी तो बारह पंजे कितना हो जाएगा साठ, उसके आगे दो जीरो लग जाएंगे तो क्या हो जाएगा बारह पंजे मतलब ये छः हज़ार हो जाएगा। तो छः हज़ार भी क्या बारह का गुणज है? तो हम कहेंगे हाँ सर वो भी बारह का गुणज ही है। क्लियर है इतनी बात, गुणज आपको समझ आ गए। ठीक, अब हम जैसे हमने पिछली बार कहा था या इनको गुणज हमने यहाँ अपवर्त बोला था, अब हम समापवर्त की बात करते हैं, मतलब हम कॉमन मल्टीपल की हम बात करने वाले हैं या उभयनिष्ठ गुणज की बात करने वाले हैं। ठीक है, तो हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड में, जहां हम किसकी चर्चा करने वाले हैं, अपवर्त की बात करने वाले हैं। ठीक है, हम किसकी चर्चा करने वाले हैं, समापवर्त की। समापवर्त क्या होते हैं सर? आपके ये होते हैं कॉमन मल्टीपल। ठीक है, कॉमन मल्टीपल होते हैं, इन्हें कॉमन मल्टीपल बोल सकते हो। और क्या कर सकते हो सर? और हम कह सकते हैं उभयनिष्ठ गुणज बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं सर? उभयनिष्ठ गुणज बोल सकते हैं। ठीक है, उभयनिष्ठ गुणज। ठीक, तो हमने कहा सर बारह के बारह व अट्ठारह के पहले तो गुणज लिख लो, पहले हमें बारह, अब देखो हमने जो पहले हमने इसके बाद की कॉमन का मतलब क्या होता है, कॉमन का मतलब कम से कम भाई दो सदस्य होने चाहिए ग्रुप में, तभी हम उनके बीच में कॉमन क्वालिटीज़ की बात करते हैं कि भाई इन दोनों में ये चीज़ कॉमन है। ठीक है, तो कॉमन का मतलब ये वाली बात आपको समझ आ गई होगी। तो बारह के बारह के आपको क्या करना है, गुणज निकालना है। पहले तो गुणज निकालो, बारह के गुणज, भैया बारह के गुणज क्या हो जाएंगे? आप कहोगे सर बारह के गुणज अभी आपने लिखे तो थे, बारह का पहाड़ा लिख दो, बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस, बारह तिया छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, बारह पंजे साठ, बारह छंग बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी, बारह अट्ठे छियानवे, बारह नीमा एक सौ आठ, बारह धाम एक सौ बीस, और फिर एक सौ बत्तीस, और फिर एक सौ चवालीस, और फिर डैश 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 आगे तक चले जाएंगे, इनफाइनाइट तक चले जाएंगे, अनंत तक बारह के गुणज होंगे। ठीक है, तो गुणजों की संख्या आपको एक बात और याद रखनी है कि जो गुण गुणज होते हैं किसी भी संख्या के, वो संख्या में क्या होते हैं, अपरिमित होते हैं। गुणजों की संख्या कितनी होती है, अपरिमित होती है, जबकि गुणनखंड आपके क्या होते हैं, सीमित संख्या में होते हैं। इसका क्या मतलब हुआ, अपरिमित मतलब बहुत सारे हम जिनको हम गणना नहीं कर सकते, गिन नहीं सकते, और सीमित का मतलब हम उनको आसानी से गिन सकते हैं। ठीक है, बारह के टुकड़े करोगे, टुकड़े तो भैया गिन ही सकते हो या नहीं। तो अब हम कहेंगे भैया अट्ठारह के गुणज की चर्चा कर लो, अट्ठारह के गुणज कौन कौन से हो जाएंगे, तो आप कहोगे सर अट्ठारह के गुणज अट्ठारह एकम अट्ठारह, अट्ठारह दूनी छत्तीस, अट्ठारह तिया चौवन, अट्ठारह चौक बहत्तर, अट्ठारह पंजे नब्बे, अट्ठारह छंग एक सौ आठ, अट्ठारह सत्ते एक सौ छब्बीस, अट्ठारह अट्ठे एक सौ चवालीस, अट्ठारह नेमा एक सौ बासठ, अट्ठारह धाम एक सौ अस्सी और फिर एक सौ अट्ठानवे। क्लियर है इतना? तो ये हमने क्या लिख दिया, अट्ठारह के गुणज। क्या सर एक सौ अट्ठानवे तक होंगे? नहीं भाई, आगे तक अनंत तक। बारह, अट्ठारह की बारह से बढ़ा दो, अट्ठारह की सौ से गुणा करा दो, वो सब गुणज ही तो होंगे। अब इन्होंने अगला सवाल कहा कि भाई सर बारह व अट्ठारह के गुणज आपने लिखे और आप हमें समझाने की बात कर रहे थे बारह व अट्ठारह के समापवर्त या फिर उभयनिष्ठ गुणज की बात कर रहे थे। आप किसकी बात कर रहे थे सर? उभयनिष्ठ गुणज की बात कर रहे थे, या फिर मैं कहूँ किसकी बात कर रहे थे आप? समापवर्त की बात कर रहे थे, या फिर मैं कहूँ कॉमन मल्टीपल की आप चर्चा कर रहे थे। क्लियर है इतना? हमने कहा बारह व अठारह के उभयनिष्ठ गुणज बताइए, तो आप कहो कहोगे कि भैया बारह व अठारह के उभयनिष्ठ गुणज, तो बारह के उभयनिष्ठ का मतलब आपने कहा भी कॉमन, कॉमन मल्टीपल का मतलब क्या हो गया, जो दोनों में हो। तो हमने देखा बारह, बारह इसमें नहीं है, चौबीस, चौबीस भी इसमें नहीं है, छत्तीस, छत्तीस दोनों में है। भाई छत्तीस आप देखो यहाँ पे भी है, छत्तीस आप देखो यहाँ पे भी है। तो आप यहाँ पे जाके लिख दोगे भाई एक तो हमको छत्तीस मिल गया। बोले और क्या है? बोले छत्तीस, बोले अड़तालीस है, अड़तालीस इसमें नहीं है, साठ है इसमें नहीं है, बहत्तर है, बहत्तर है सर देखो बहत्तर और बहत्तर, ठीक है। तो आपका कितना हो जाएगा, अगला हो जाएगा बहत्तर। इसके बाद आप खुद सोचो, यहाँ दो के बाद एक मिला, दो के बाद एक मिला, अब दो के बाद फिर चले जाओ एक सौ आठ होगा भैया, इसमें कितने के बाद होगा, एक के बाद, एक एक छोड़ के आ रहा है भैया, तो लो एक सौ आठ मिल गया, ठीक है। ये सीधे सीधे अब छत्तीस का पहाड़ा चलेगा, छत्तीस दूनी बहत्तर, छत्तीस तीन एक सौ आठ, छत्तीस चौका एक सौ चवालीस और फिर छत्तीस पंजे एक सौ अस्सी, ठीक है। ये आपके क्या हो जाएंगे, आपके बारह व अठारह के उभयनिष्ठ गुणज हो जाएंगे, ठीक है, उभयनिष्ठ गुणज हो जाएंगे। अब बारह व अठारह के उभयनिष्ठ गुणज हो गए। अब हमको क्या निकालना था भैया, कॉमन मल्टीपल थोड़े ही पूछना था हमको, हम तो lcm की चर्चा कर रहे थे यहाँ पे, तो हमको अब निकालना क्या है भैया, हमने कॉमन मल्टीपल निकाल दिया। अब बोले लीस्ट भी बता दो, इनमें से जो सबसे छोटा हो उसकी भी चर्चा कर लो। तो हमने कहा लीस्ट कॉमन मल्टीपल मतलब जो लघुत्तम, लघुत्तम मतलब सबसे छोटा, लीस्ट कॉमन मल्टीपल या फिर lcm की चर्चा कर लो। हमने कहा बारह व अट्ठारह के आपने सारा काम कर दिया, सारे के सारे उभयनिष्ठ गुणनखंड गुणज निकाल दिए, समापवर्त निकाल दिए, कॉमन मल्टीपल निकाल दिए, तो lcm क्या हो जाएगा भैया, बारह और अट्ठारह का जो lcm हो जाएगा, बारह और अठारह का लीस्ट कौन सा है इनमें, देखो उभयनिष्ठ लीस्ट कॉमन मल्टीपल ढूंढना था, तो ये हमने कॉमन मल्टीपल तो ढूंढ दिए। अब क्या करना है, लीस्ट या लघुत्तम, हमने समापवर्त तो ढूंढ दिए, अब आपने इसमें क्या करना है, लीस्ट ढूंढना है। तो लीस्ट का मतलब होता है सबसे छोटा, इन सब में सबसे छोटा आपको नजर आ रहा होगा सर थर्टी सिक्स हो जाएगा। तो आप कहोगे सर बारह और अट्ठारह का जो कॉम, लीस्ट कॉमन मल्टीपल हो जाएगा, जो लासा हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 36 हो जाएगा, ठीक है। तो लासा कितना आ गया आपका, 36 आ गया। इतनी बात आ गई समझ में। अब हम आगे चलते हैं जरा, इससे अगली स्लाइड में हमें क्या करना है, स्लाइड नंबर 8 पे हम पहुंच चुके हैं धीरे धीरे, और हमको सीखना है कि भी जो lcm है ना, lcm बोले आपको बताना है 12 18 का lcm किस किस तरीके से। तो सबसे पहले तो वही तरीका अभाज्य गुणनखंड वाला, ठीक। आप क्या कहोगे भैया 12 18 और 24 भी लिख लेते हैं। चलो lcm निकालना है 12 18 और 24 का, तो भाई क्या करोगे, सबको अलग अलग लिख लो। अलग अलग करने के बाद आप क्या कहोगे सर, 12 को आप क्या कहोगे, दो छंग बारह बोल देंगे, फिर दो तिया छः बोल दोगे और फिर तीन एकम तीन बोल दोगे। तो हमने कहा 12 18 और 24, तो 12 18 और 24 की हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। 12 दो दूनी चार तिया बारह, ठीक है। 18 की बात करें तो 18 क्या हो जाएगा, 18 दो नेम 18 हो जाएगा, तीन तिया नौ हो जाएगा और तीन एकम तीन हो जाएगा, ठीक है। तो आप कहोगे सर दो, दो तिया छः और छः तिया अट्ठारह, बोले चौबीस, चौबीस को भी हम पीछे करके आए हैं तो दो से काटोगे भैया, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो छंग बारह हो जाएगा, दो तिया छः हो जाएगा और तीन एकम तीन हो जाएगा, ठीक है। तो हम कहेंगे इसके जो फैक्टर हो जाएंगे दो दूनी चार दूनी आठ तिया चौबीस हो जाएंगे, ठीक है। हमने लिखा बारह अट्ठारह चौबीस और इनके हमें क्या करने थे फैक्टर, हमने क-, मतलब वो, आ, हाँ अभाज्य गुणनखंड करने थे, तो वो हमने करने। अब हमको क्या बताना है भैया, lcm बताना है। किस किस का बताना है भैया, 12 का, 18 का और 24 का, ठीक है। तो सबसे पहला काम रहता है कि भाई जो कॉमन है वो लिख लो। कॉमन का मतलब आपका HCF ही तो होगा, तो इनमें HCF इनका क्या आया था याद होगा 6, तो एक तो 2 होगा कॉमन और दूसरी चीज़ आपका क्या हो जाएगा 3 हो जाएगा कॉमन। तो दो तिया छः आपको यहाँ पे साफ साफ नजर आ रहा होगा कि भाई एक तो हमको 2 दिख रहा है, एक हमने जो कॉमन वाले हैं वो पहले लिख दो, ठीक। अच्छा फिर इसके बाद आप यहाँ पे देखो दो, दो इसमें है, ठीक, कॉमन वाले तो एक बार लिख दिए, उतना काम हो गया, क्योंकि अब हमें क्या करना है, गुणज निकालना है, तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा काम और करना पड़ेगा। दो यहाँ पे है, दो इसमें है, तो हम कहेंगे इसमें तो नहीं है, यहाँ पे है तो हाँ जी इसके ऊपर भी गोला बना दो, एक और दो आपका एक बार दो यहाँ पे ये वाला आ जाएगा, ठीक है। और क्या हो जाएगा भैया, बोले यहाँ पे कितना है, तीन है, तो ये वाला आपका तीन हो जाएगा। और बोले तीन, और इसमें तो तीन है नहीं, तो एक बार आपको ये वाला तीन लिख देना है। अब क्या बचा भैया आपका, अब बोले भाई अब आपका एक दो और बचा है, तो हमने कहा जो बचा है उसको भी लिख दो, क्यों छोड़ रहे हो, ठीक है। तो आपने वो वाला दो भी लिख दिया, तो कितना हो जाएगा, दो तिया छः, छः दूनी बारह, बारह तिया छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर। तो क्या हो जाएगा भैया आपका जो आंसर हो जाएगा वो कितना आ जाएगा, lcm जो आ जाएगा वो आपका बहत्तर आ जाएगा, ठीक है। तो बहत्तर भाई बारह के पहाड़े में बहत्तर आता है या नहीं, आप कहोगे सर आता है, बारह छंग बहत्तर, अट्ठारह चौक बहत्तर और चौबीस तिया बहत्तर, ठीक है। तो मतलब ऐसी संख्या जो सबसे पहले आए, बारह के पहाड़े, बारह, अठारह और चौबीस तीनों के पहाड़े में आए और जो सबसे पहले आए वही आपका क्या होता है, लासा होता है। ऐसी कॉमन संख्या हमको बतानी है जो तीनों के पहाड़े में आए और सबसे पहले आए, मतलब सबसे छोटी हो, ठीक है। क्लियर है इतना? ये आपका होता है एलसीएम। एलसीएम को हमने ये कौन सी विधि से निकाला, ये अभाज्य गुणनखंड विधि से निकाला। नेक्स्ट चीज समझ लेते हैं भाई, इसमें एक और विधि आपकी काम करती है, कॉमन मल्टीपल मेथड, ठीक है। बारह अठारह चौबीस, ठीक है। तो आपको क्या करना है, वही तरीका आपको अपनाना है। बारह अठारह चौबीस को आप क्या करोगे, दो से काटना शुरू करो, दो छंग बारह, दो नेम अठारह, दो एकम दो, दो दूनी चार। सबसे पहले आप अभाज्य से ही काटना शुरू करोगे, तो दो तिया छः, आपको जिससे काटने को मिले काटते जाओगे, दो छंग बारह। आप क्या करेंगे भैया, तीन से कट रहा है तो हम तीन से काट देंगे, कोई भी संख्या अगर कट रही हो, तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, तीन दूनी छः, ठीक है। फिर आप क्या कहोगे कि भाई दो से और कट रहा है तो दो से और काट लो भैया, तीन नहीं कट रहा तो नहीं काटोगे, दो एकम दो। फिर क्या करोगे भाई, तीन से काट दोगे। ये चीज़ें आपको आप समझ आ रही होंगी, ठीक है। तो आपका एलसीएम आपसे पूछा जाए कि भैया बताओ बारह और अट्ठारह और चौबीस का एलसीएम बता दो कितना हो जाएगा, तो आप कहोगे सर बारह अठारह और चौबीस का दो दूनी चार, चार तिया बारह, बारह दूनी चौबीस, चौबीस तिया बहत्तर हो जाएगा, मतलब दो गुणा दो गुणा तीन गुणा दो गुणा तीन हो जाएगा, तीन दूनी छः, छः तीन अठारह, अठारह दूनी छत्तीस दूनी बहत्तर। तो आपने इसका भी एलसीएम निकाल के रख दिया कि भाई इसका जो एलसीएम है वो कितना है, सेवेंटी टू है। क्लियर है इतना? नेक्स्ट हम चलते हैं इससे आगे की स्लाइड में, जहां हम चर्चा करेंगे कुछ और जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उनकी। एक फार्मूला बनता है कि भाई एक संख्या आपको दे रखी होगी, ये पहली संख्या मान लो, ठीक, कोई संख्या हो जाएगी पहली संख्या मान लो, इसको हम बोलते हैं, ठीक है। एक और संख्या लिख लो, बोले भाई ये क्या हो जाएगी आपकी दूसरी संख्या हो जाएगी, ठीक है। तो पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या, और आप क्या कहोगे इनका जो लासा हो जाएगा, मतलब दो संख्याओं का एक फॉर्मूला आपका होता है, दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल बराबर दोनों का एचसीएफ निकाल दो, मतलब मासा गुणे लासा। बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है और आपके लिए तो खासकर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फार्मूला हो जाएगा ये, दोनों संख्याओं का गुणनफल गुणा एचसीएफ गुणा एलसीएम। जैसे हमने कहा बारह और अट्ठारह की बात की, तो बारह और अट्ठारह, बारह और अट्ठारह का आपने अभी इससे पहले क्या निकाला था, बारह और अट्ठारह को आपने क्या कहा, दो संख्याओं का गुणनफल, अगर मैं इन दोनों की गुणा कर दूं तो अठारह दूनी छत्तीस के छः, अठारह दूनी छत्तीस के छः, हासिल लगे तीन, अठारह एकम अठारह और तीन इक्कीस, दो सौ सोलह आएगा। अब मैंने कहा इनका एच सी एफ निकालो, मैंने कहा बारह और अठारह का एच सी एम तो सर छः हो जाएगा, एल सी एम निकालो, मैंने कहा बारह का पहाड़े बारह दूनी चौबीस, बारह तीन छत्तीस, अठारह के पहाड़े में भी छत्तीस आता है, तो आप क्या कहोगे छत्तीस आपका एल सी एम हो जाएगा। और छत्तीस की छः से गुणा कराओगे आपका आंसर कितना आ जाएगा सर, दो सौ सोलह आ जाएगा। इतनी बात आई समझ में, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, दो सौ सोलह आ जाएगा। तो हमने ये वाली बात भी प्रूफ कर दी कि दो संख्याओं का गुणनफल किसके बराबर होता है, एच सी एफ और एल सी एम। अब इससे सवाल कैसे बनेंगे, आपको दो संख्याएं दे दी गई होंगी, ठीक है, आपको क्या कह दिया गया होगा, या तो एक संख्या यहाँ से गायब कर देंगे, मान लो इन्होंने सवाल में क्या कर दिया, इन्होंने कह दिया दोनों संख्याओं का गुणनफल जो है वो कितना है, दो सौ सोलह है। दोनों संख्याओं का गुणनफल कितना है, दो सौ सोलह है। और आपसे कह दिया एच सी एफ कितना है, एच सी एफ बोले छः है, बोले एल सी एम निकालो, एल सी एम आपको निकालना है, ठीक। छः इधर जाके क्या करेगा भैया, भाग कर देगा, दो सौ सोलह को आप छः से भाग कर दोगे, आप क्या कर दोगे, एल सी एम निकालोगे। आप कहोगे सर छः से अगर मैं इसको भाग कर रहा हूँ तो छत्तीस आ रहा है, तो एल सी एम इन दोनों संख्याओं का कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा। क्लियर है इतना? तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, आपसे सवाल पूछे जाएंगे, या एच सी एफ गायब कर देंगे, या एल सी एम गायब कर देंगे, या उनमें से कोई एक संख्या गायब कर देंगे, या दोनों संख्याओं का ही गुणनफल दे देंगे, कुछ भी दे देंगे, आपको ये फॉर्मूला बिल्कुल रामबाण सिद्ध होगा इस तरह के सवालों में, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, अब आपसे और क्या पूछा जाता है, आपसे पूछा जाएगा भिन्नों का लासा और मासा, ठीक है। तो अगर हमसे पूछा जाए, सवाल हो कि भाई आपको क्या करना है, भिन्नों का लासा निकालना है, ठीक है, भिन्नों का लघुत्तम समापवर्त निकालना है या लासा निकालना है। तो लासा की बात करूं मैं, मान लो हमारे पास तीन संख्याएं हैं, तीन भिन्ने हैं, और उन भिन्नों को मैंने क्या बोला, एक को बोला भाई ए बटा बी मान लो, सी बटा डी मान लो और ई बटा एफ मान लो, ठीक। तो आपको क्या करना होगा, इस सवाल में भिन्नों का लासा निकालना है। तो लासा निकालने के लिए आपको ऊपर क्या करना पड़ेगा, आपको लासा निकालना पड़ेगा। किसका निकालना पड़ेगा, ऊपर वाले का तो लासा निकालना पड़ेगा, मतलब ए का, सी का और ई का आपको लासा निकालना पड़ेगा, बटे नीचे क्या करना पड़ेगा भैया, मासा निकालना पड़ेगा, ठीक है, मासा निकालना पड़ेगा किसका, बी का, डी का, एफ का, और जो आंसर आएगा वो आपका क्या हो जाएगा, जो निकल के आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा करेक्ट, ठीक है। भिन्नों का आपसे पूछा जाए कि भाई भिन्नों का मासा भी बता दीजिए, भिन्नों का मासा बता दीजिए, मासा क्या हो जाएगा, ठीक है। तो आप कहोगे सर भिन्नों का मासा, अगर यही सवाल हुआ ए बटा बी, सी बटा डी और ई बटा एफ, तो मासा निकालने की बात कर रहे हो ना। तो हमने कहा ऊपर वाले का, देखो आपको निकालना क्या है, तो उन्होंने कहा भिन्नों का मासा निकालना है, तो ऊपर वाले का मासा निकालोगे और जो बचा उसका नीचे क्या हो जाएगा, लासा। तो मासा निकाल दोगे अंश का, मतलब ए का, सी का और ई का, और नीचे वालों का क्या निकाल दोगे, लासा निकाल दोगे। क्लियर है इतना? लासा किसका निकल जाएगा, बोले बी का, डी का और एफ का, ठीक है। तो वी डी एफ का आपको क्या कर देना है, लासा निकाल देना है, ठीक है। ये थे आपके सवाल, मतलब जो भी LCM HCF से रिलेटेड कॉन्सेप्ट थे, ठीक है। एक आध अगर हमारी जो चीज़ें हमारी नज़रों से अभी बच गई होंगी तो जब हम कल क्वेश्चंस को कर रहे होंगे, ठीक है, कल हम नंबर सिस्टम के कुछ क्वेश्चंस को कर रहे होंगे, या फिर उससे और उससे अगली क्लास में हम किसके बारे में चर्चा करने वाले हैं, HCF और LCM से संबंधित क्लासेस की चर्चा करने वाले हैं, और फिर हम पूरे के पूरे सेट को भी देख रहे होंगे, तो हम इन चीज़ों की चर्चा कर रहे होंगे। और अगर आपको ये वीडियो जो हमने ये प्रयास किया है, अगर आपको ये जो हमारा प्रयास है वो बेहतर लगता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं जो भी आपके अग्निवीर की तैयारी कर रहे होंगे, ठीक है, या फिर किसी और एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे होंगे और उनमें इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है तो आप उनसे भी कह सकते हैं कि भाई आप हमारे चैनल से आके पढ़ सकते हैं। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।